आज मैं अपने रसोई में बना रही हूँ पालक और दाल दाल-palak। ये दाल बनाना बहुत ही आसान है और खाने में तो बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और हेल्दी तो है ही, सुपर हेल्दी है ये। तो इसको बनाने के लिए मैंने इन तीनों दालों को मिक्स करके भीगने के लिए रख दिया है 10 से 15 मिनट के लिए। मूंग का दाल, अरहर का दाल और मलका मसूर का दाल, इन तीनों को हम धो के भीगने के लिए रख दिए हैं। 10 से 15 मिनट इसको छोड़ देंगे, उसके बाद हम इसको बनाएंगे। दाल हमारा रोस्ट किया हुआ है। जब मैं दाल, दाल लेके आती हूँ तो उसको रोस्ट करके ही रखती हूँ। रोस्ट करने वाली दाल वाली वीडियो मैंने डाल रखी है अपने चैनल पे, आप जाके चेक कर लें। अब हम पालक को काट लेंगे। जब तक दाल हमारा भीग रहा है इतनी देर में हम पालक काट लेंगे। तीन लोग के लिए दाल बना रही हूँ तो मैंने लगभग आधा आधा कप तीनों दाल ले लिए थे, तो मैं इसमें लगभग 100 ग्राम पालक डालूँगी। इससे ज़्यादा दाल नहीं, पालक नहीं डालेंगे क्योंकि दाल-palak बन रहा है तो पालक कम होगा इसमें। तो 100 ग्राम पालक को हम बारीक बारीक काट के धो के अच्छे से डाल देंगे। पालक को हमेशा की तरह जैसे हरे पत्ते में बताती हूँ काटने के लिए, इस तरह से बीच में काट, बीच से काटेंगे और फिर दोनों साइड से ऐसे पकड़ेंगे टाइट लेफ्ट हैंड से और फिर बारीक बारीक काट लेंगे। इससे आपका साग आप जितना बारीक चाहो उतना बारीक बारीक आप चॉप कर सकते हो और बहुत आराम से ये साग कट जाता है इस तरह से। अभी मैंने पत्तों को वॉश नहीं किए हैं, अब मैं धोऊंगी। अगर आप चाहें तो पहले भी धो सकते हैं, लेकिन उसको फिर आधे घंटे के लिए पानी रिंस होने के लिए छोड़ना पड़ता है ताकि वो पानी निकल जाए अच्छे से साग से, नहीं तो काटते टाइम पानी प्रॉब्लम करता है। तो मैंने वॉश नहीं किए हैं, अब मैं इसको वॉश कर लूँगी, धो लूँगी। अब इसको मैं एकदम अच्छे से धोऊंगी खुले पानी से, कि साग है तो साग को अच्छे से धोना पड़ता है।
थोड़ी देर के लिए मैं छोड़ दूँगी ताकि इसका पानी बाहर निकल जाएगा अपने आप। अब मैं तब तक दाल कुकर में दाल सेट कर लेती हूँ। मेरी आदत है धुले हुए बर्तन को भी मैं एक बार फिर से ज़रूर वॉश करती हूँ। अब मैं दाल को डाल दूँगी कुकर में। रोज़ाना खाई जाने वाली दाल में जितना पानी डलता है उतना ही पानी डालेंगे इसमें। इस तीन लोगों के लिए बन रहा है तो तीन कटोरी और हाफ कटोरी और एक्स्ट्रा डाल देंगे, तो हमारा तीन कटोरी दाल हमको रेडी मिलेगा। अब मैं इसमें हल्दी और नमक डाल देंगे। स्वादानुसार नमक डाल लें, हल्दी डाल दें थोड़ी सी चुटकी भर। दाल में ज़्यादा हल्दी नहीं पड़ता है, साग भी है इसमें, इसलिए। अब मैंने तो इसको थोड़ी देर डिप करके रख दिए हैं फिर से, ताकि अगर थोड़ा भी मिट्टी वगैरह हो तो वो निकल जाए। पत्तों को अच्छे से ही वॉश करना चाहिए। अब मैं इसमें हल्दी वल्दी नमक वमक डालूँगी, फिर ये साग उसमें डाल के हम इसको गैस पे रख देंगे पकने के लिए। आप देख सकते हैं हल्दी में कितना कम डाली हूँ। नमक समक नमक समक भी चला गया इसमें। स्वादानुसार डालने, जितना भी डालना हो, कम ज़्यादा जितना खाते हो, और नहीं तो आधा चम्मच से थोड़ा ज़्यादा डाल दें। अब मैं इसका पानी, साग का पानी निकाल लूँगी एक बार फिर से। अब हमारा साग जो है वो अच्छे से क्लीन हो गया बिल्कुल।
अब मैं साग को इसमें डाल दूँगी दाल में। पानी निकाल दिया मैंने। अच्छे से साग का पानी निकलने के बाद ही साग को हम यूज करेंगे। तो साग को डाल के अब हम इसको दो प्रेशर लगाएंगे हाई फ्लेम पे। उसके बाद हम गैस को पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पे कर देंगे ताकि दाल पक जाए अच्छे से। फिर दाल हमारा रेडी हो जाएगा। जो रोज़ाना दाल बनती है उस तरह से बनाना है, बस उसमें पत्ते काट के डाल दे रहे हैं। साग आप बाथू भी डाल सकते हो, पालक की जगह बाथू भी डाल सकते हैं हम। तो फिर वो बाथू का दाल हो जाएगा, दाल बाथू हो जाएगा और ये दाल-पालक है। तो इस तरह से कोई भी साग आप डाल सकते हैं। अब मैं इसको फ्राई करूँगी। तो दाल फ्राई जो करेंगे उसकी तैयारी कर लेते हैं। तो हरी मिर्च ले लेंगे दो या तीन, बड़ा छोटा टुकड़ा जैसा भी काट के डालना हो डाल दें। अगर घर में बच्चे हैं तो फिर टुकड़ा प्याज मिर्च का टुकड़ा बड़ा बड़ा रखें ताकि खाने टाइम में उसको निकाल दें, और नहीं तो फिर छोटे छोटे टुकड़े करके डाल दें। और पाँच छः कलियाँ लहसुन लेके उसको बारीक बारीक काट के रख लें।
तेज़ पत्ता ले लिया है मैंने दो, सरसों का तेल। बिहारी स्टाइल खाने में सरसों का तेल ज़रूर डलेगा। और थोड़ा सा मैंने ये पचफोड़ना ले लिया है, जो पांच चीज़ों को मिक्स करके बनाई जाती है। और इसका भी मैंने लिंक डाल दिया है, तो चैनल पे जाके आप वीडियो देख लें, वीडियो है। और लिंक भी मैं डाल दूँगी, कोशिश करूँगी मैं लिंक भी डाल दूँ। और इन चीज़ों से ही हम तड़का लगाएंगे। तेज़ पत्ता को हाथ से ही तोड़ के हम डाल देंगे, दो दो टुकड़े में तोड़ लेंगे और इसको हम डाल देंगे। बस हरी मिर्च, लहसुन और ये पचफोड़ना और तेज़पत्ता, इन्हीं का हम तड़का लगाएंगे। पचफोड़ना ना हो तो जीरा से या राई से हम तड़का लगा सकते हैं। पचफोड़ना की जगह पे हम जीरा भी यूज कर सकते हैं और राई भी यूज कर सकते हैं और पीली सरसों भी यूज कर सकते हैं। जो हो घर में या जिस चीज़ का मन हो उसका अपने चॉइस पे, अपने पसंद पे खाना हमेशा अपने पसंद का खाना चाहिए। जो आपको पसंद हो उस हिसाब से मिर्च कम ज़्यादा कर सकते हैं, लहसुन भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। देख लेते हैं दाल पक गया है मेरा। दाल इस तरह का ही बनाना है, बहुत गाढ़ा दाल नहीं बनाना है, क्योंकि बिहार में दाल इसी तरह से बनता है, पतला दाल बनता है, क्योंकि हम चावल के साथ खाते हैं और फिर हमारे पास सब्जी भी होता है। हम सिर्फ चावल और दाल नहीं खाते हैं, हम चावल दाल नहीं खा पाते हैं, हमें सब्जी चाहिए होता है। दाल चावल के साथ सब्जी होना ही चाहिए, एक या दो, तो इसलिए हम दाल पतला ही बनाते हैं, बहुत गाढ़ा नहीं बनाते, इस तरह से ही बनाते हैं। पतली दाल बनती है हमारे यहाँ। और मैंने इसको फ्राई कर दिए, तड़का लगा दिया। अब मैं इसको ढक दूँगी ताकि इसका स्मोक जो है उसमें रहे, वो बाहर ना आए। अब गर्मा गर्म दाल में एक चम्मच घी डाल के फिर से इसको हम थोड़ी देर के लिए ढक देंगे। दाल गर्म है अभी तो घी अपने आप मेल्ट हो जाएगा उसमें। और इसको हम दो मिनट के लिए फिर से ढक देंगे, फिर हम सर्व कर लेंगे। अब मैं दाल को अपने बाउल में शिफ्ट कर लेती हूँ। दाल मेरा रेडी हो गया। आप दाल देख सकते हैं कितना आसान है बनने में, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और सुपर हेल्दी तो है ही, इसके क्या कहने। और जैसे रोज़ाना वाली दाल बनती है वैसे ही ये दाल बन जाती है। बस पालक काट के डाल दें। अगर आपको टमाटर डालना हो तो आप टमाटर भी डाल सकते हैं। मैं टमाटर नहीं डालती हूँ क्योंकि हम सब्ज़ी अलग से बनाते ही हैं टमाटर वाली, तो सब्ज़ी दाल में हम टमाटर नहीं यूज करते हैं।
तो आप ये दाल बना के देख लें, अगर अच्छा लगता है अच्छा ही लगेगा, नहीं लगने का सवाल ही नहीं है। दाल बहुत टेस्टी लगेगा ये वाली। और चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दें अगर रेसिपीज़ पसंद आते हैं तो। ये दाल इस तरह से ही बनेगा, इससे गाढ़ा नहीं बनेगा, ऐसा ही दाल बनाना है हमें। अगर आपका गाढ़ा हो रहा है तो फिर आप उसमें थोड़ा सा पानी गर्म करके डाल दें और उसको थोड़ा सा पाँच मिनट पका लें। नहीं अगर आप थिक खाते हो तो फिर थिक रख लें, वो आपकी मर्ज़ी है। दाल मेरी रेडी हो गई सर्विंग के लिए।